हेलो फ्रेंड्स, आपके जो भी डाउट्स है वो कमेंट्स में लिखिए, आपके सारे डाउट्स सेवन आवर्स के अंदर सॉल्व कर दिए जाएंगे। अगर आप इस वीडियो की नोट्स चाहते हो तो telegram की link नीचे डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी।
नेक्स्ट टॉपिक है Meter bridge. तो Meter bridge नाम पर से उसके नाम में मीटर आता है। मीटर मतलब कि हमने जो यहाँ पर कंडक्टिंग वायर यूज़ किया है वो एक मीटर लेंथ का है। तो कंडक्टिंग वायर एक मीटर लेंथ का, इसीलिए उसको नाम दिया Meter bridge. और पूरी जो बाकी की जो सर्किट है उसमें सारे कनेक्शन एज it is है। तो ये इस सर्किट को हमने Meter bridge नाम दिया है। अब यहाँ पर वन मीटर मतलब कि हम लोग जानते हैं कि हंड्रेड सेंटीमीटर होता है, राइट। ओके, अब यहाँ पर इस कंडक्टिंग वायर से हमने टर्मिनल्स को कनेक्ट किए हुए और वापस वो टर्मिनल एक्सटर्नल बैटरी के साथ भी यहाँ पर कनेक्टेड है, राइट। एक बैटरी भी है और एक यहाँ पर की भी कनेक्टेड है। ओके, अब हम लोग जानते हैं कि जो भी कंडक्टिंग वायर है उस कंडक्टिंग वायर का खुद का अपना एक रेजिस्टेंस होता है, राइट। तो हमने क्या किया कि ये दोनों गैप में एक रेजिस्टेंस रख दिया, फिक्स कर दिया, दूसरे गैप में दूसरा एक रेजिस्टेंस कनेक्ट कर दिया, और जो ये टर्मिनल बचा उसको टर्मिनल मतलब कि गैल्वेनोमीटर को उस वायर के साथ बी के साथ कनेक्ट किया, और गैल्वेनोमीटर का दूसरा टर्मिनल हम लोग कंडक्टिंग वायर पे यूज़ करने वाले हैं एज अ स्लाइडिंग, उसको हम लोग बोलेंगे जॉकी, राइट। अब ऐसा क्यों करेंगे, तो यहाँ पर जैसे जैसे मैं लेंथ इंक्रीज़ करूँगा वैसे वैसे वहाँ पर रेजिस्टेंस इंक्रीज़ होगा, क्योंकि R is proportional to L। जैसे जैसे लेंथ बढ़ती है वैसे वैसे रेजिस्टेंस भी बढ़ता है, राइट। तो मान लीजिए कि यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है वो एक L1 मिलेगा और दूसरा रेजिस्टेंस 100 माइनस एल वन मिलेगा। तो यहाँ पर L one R hundred minus L one S दोनों कंपैरिजन से नेग्लेक्ट हो जाएंगे, राइट। तो नेग्लेक्ट यहाँ पर होने के कारण जो गैल्वेनोमीटर है वो ज़ीरो डिफ्लेक्शन बताएगा, क्योंकि जैसे कि हमने व्हीटस्टोन ब्रिज पढ़ा था, व्हीटस्टोन ब्रिज में जब कंडीशन फॉलो होती है रेशियो वाली, जब रेजिस्टेंस के रेशियो सेम होते हैं तब वहाँ पर जो बीच वाला वायर है वैसे वहाँ पर गैल्वेनोमीटर में से करंट ज़ीरो हो जाता है। वैसे ही यहाँ पर भी करंट जो फ्लो होने वाला है वो भी ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि जो कंडीशन जो सर्किट है वो बैलेंस्ड कंडीशन में आ जाती है, राइट। अब यहाँ पर मैं जो वायर है उसका रेजिस्टेंस फाइंड करूँगा पर यूनिट लेंथ, राइट। तो वो फॉर्मूला होगी यहाँ पर आर सी एम, मतलब resistance of conducting wire, right, of conducting wire per unit length. अब ऐसा क्यों फाइंड करेंगे वो हम लोग आगे देखेंगे। ओके, अब जैसे कि हम लोग अगर मान लीजिए कि बात करें कि व्हीटस्टोन ब्रिज की, तो व्हीटस्टोन ब्रिज की कंडीशन में यहाँ पर फिर से लिख रहा हूँ, वो कंडीशन क्या थी, तो वो कंडीशन थी R one upon R two is equal to R three upon R four, right. ये कंडीशन थी व्हीटस्टोन ब्रिज की। अब Meter bridge में भी वैसी ही कंडीशन आएगी। यहाँ पर जो रेजिस्टेंसेस है वो है आर एंड एस, राइट। तो यहाँ पर कंडीशन में R upon S is equal to, अब राइट हैंड साइड तो जो रेजिस्टेंस है कौन से फॉर्म में है, तो वो कंडक्टिंग वायर के फॉर्म में है। तो वहाँ पर प्रॉपर रेजिस्टेंस लिखने के लिए मुझे यहाँ पर लिखना है R means resistance per unit length into that length. तो हमें पूरा एल वन जो लेंथ है उसका पूरा रेजिस्टेंस मिल जाएगा, राइट। वैसे ही यहाँ पर डिवीज़न में आर सी एम मतलब कि रेजिस्टेंस पर यूनिट लेंथ, तो जो बाकी बचा वो रेजिस्टेंस होगा और वो होगा hundred minus L one, right. तो ये रेजिस्टेंस हमें मिलेगा। अब यहाँ पर बेसिकली जो आर सी एम है दोनों ही सेम है, क्योंकि दोनों ही रेजिस्टेंस पर यूनिट लेंथ है। अब जो बाकी बाकी बचा वो लिखेंगे तो R upon S is equal to L one upon hundred minus L one, right. तो ये रेजिस रेजिस्टेंस की फार्मूला होगी। अब मान लीजिए कि ये चारों रेजिस्टेंस में से आर जो है वो अननोन रेजिस्टेंस है, तो अननोन रेजिस्टेंस को मुझे फाइंड करना है। नोन रेजिस्टेंस है एस एल वन पता होना चाहिए, तो हमें ये सारे नोन रेजिस्टेंस होंगे, तो आर को सब्जेक्ट बनाएंगे तो R is equal to L one into S upon hundred minus L one. तो ये अननोन रेजिस्टेंस का पता हमें चल जाएगा, राइट। तो अगर हम लोग एस का अलग अलग वैल्यूज़ लेंगे, एस जो रेजिस्टेंस है उसकी अलग अलग वैल्यूज़ लेंगे, तो ऑब्वियसली एल वन चेंज होता रहेगा, राइट। एल वन चेंज होता रहेगा तो हर टाइम जो आर है वो अलग अलग मिलेगा कैलकुलेशन के हिसाब से, राइट। अब मान लीजिए कि एल वन की जो हम मेज़रमेंट लेते हैं उसमें कोई एरर है तो आर में भी एरर मिलेगा, क्योंकि एल वन आर की फार्मूला में आता है, राइट। तो इसीलिए हम लोग पहले से ही ऐसा सेट कर सकते हैं, पहले से ही हम लोग अपने हिसाब से अगर सेट कर दें कि एल वन की जो लेंथ होगी वो नियरली 50 सेंटीमीटर के नज़दीक हो, जो नल पॉइंट है वो 50 सेंटीमीटर के नज़दीक हो तो फिर वहाँ पर हम जो मेज़रमेंट्स हैं उनमें जो एरर मिलेगी उसको कम कर सकते हैं। तो इसीलिए हमें क्या करना होगा, जो एल वन फिफ्टी सेंटीमीटर के नज़दीक मिले उसके लिए एस को हमें अपना जो प्रॉपर रेजिस्टेंस है उसके वैल्यू में उसको कन्वर्ट करना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में in a metre bridge as per figure the null point is found at a distance of 33.7 centimetre from A. If now a resistance of 12 ohm is connected in parallel with S, the null point occurs at 51.9 centimeter. Determine the values of R and S. Okay, तो यहाँ पर एक Meter bridge दिया गया है, राइट। अब Meter bridge ए से जो पॉइंट ए है उससे 33.7 सेंटीमीटर दूर नल पॉइंट मिल रहा है हमें, राइट। अगर रेजिस्टेंस 12 ओम वो एस के पैरेलली कनेक्ट किया जाए, पैरेलली मतलब कि अगर मैं यहाँ पर कनेक्ट करूँ तो कुछ ऐसा होगा, राइट, वो होगा 12 ओम, ये पैरेलल कनेक्शन हो गया। बट अभी हाँ, जब इसको 12 ओम पैरेलली कनेक्ट करेंगे तो नल पॉइंट हमें मिलेगा 51.9 सेंटीमीटर, क्योंकि शिफ्ट हो गया, क्योंकि रेजिस्टेंस चेंज हो जाएगा। जब मैं पैरेलली कोई भी रेजिस्टेंस कनेक्ट करूँगा तो वहाँ पर रेजिस्टेंस की वैल्यू चेंज हो जाएगी, तो इसीलिए नल पॉइंट भी चेंज हो गया। तो यहाँ पर हमें आर और एस फाइंड करना है, राइट। तो पहले नॉर्मल कंडीशन, जब हमने 12 ओम का रेजिस्टेंस कनेक्ट नहीं किया था तब की बात करेंगे। तो first null point R upon S, उसके लिए फॉर्मूला लिख रहा हूँ एज अ व्हीटस्टोन ब्रिज की तरह से। तो R upon S is equal to 33.7 L one upon L two, hundred minus L one that is sixty six point three, right. तो ये एक फार्मूला मिलेगी। अब मैं क्या कर रहा हूँ कि 12 ओम का रेजिस्टेंस एस के पैरेलल कनेक्ट कर रहा हूँ, तो उसके लिए एस इक्विवेलेंट हमें मिलेगा S equivalent is equal to multiplication upon summation, तो 12 प्लस एस, राइट। तो ये फॉर्मूला हो जाएगी। अब जो न्यू नल पॉइंट है उसके फॉर्मूला लिखूंगा, न्यू नल पॉइंट की फॉर्मूला। तो न्यू नल पॉइंट मतलब एल वन कितना मिल रहा है, तो वो है 51.9, right, upon 100 minus 51.9 is 48.1 is equal to अब आर अपॉन एस इक्विवेलेंट लिखना पड़ेगा, right, R upon S equivalent. अब इसको सिंप्लीफाई करें तो राइट हैंड साइड को मैं सिंप्लीफाई करूँगा तो क्या होगा, इज इक्वल टू आर, अब एस इक्विवेलेंट तो उसमें ये वैल्यूज़ रखें एस इक्विवेलेंट की, तो ट्वेल्व इंटू एस और, और नीचे आएगा ट्वेल्व प्लस एस, बट उसको हम लोग ऊपर ले जाएंगे क्योंकि denominator to denominator goes to numerator, so here twelve plus S लिखेंगे, राइट। तो ये उसका सिंप्लीफिकेशन होगा। अब हम लोग यहाँ पर जो आर अपॉन आई एस मिला यहाँ पर, ये वाला यहाँ पर मैं ड्रॉ कर लेता हूँ, ये रहा आर अपॉन एस, तो ये आर अपॉन एस मैं यहाँ से लिख सकता हूँ, तो वो वैल्यूज़ यहाँ पर रखते हैं, राइट। तो अब मैं पूरा इक्वेशन लिखूँगा, राइट। तो पूरा इक्वेशन लेफ्ट हैंड साइड तो एज इट इज़ 51.9 upon 48.1 is equal to S plus twelve upon twelve and R upon S है तो उसका यहाँ पर होगा into thirty three point seven upon sixty six point three, right. तो सिक्सटी सिक्स पॉइंट थ्री यहाँ पर होगा, ओके। अब यहाँ पर इसको कैलकुलेट करने से, क्योंकि अब एस ही अननोन है, तो इसको कैलकुलेट करने से जो एस की वैल्यू मिलेगी वो होगी S is equal to thirteen point five ohm, right. तो यहाँ पर जो आर अपॉन एस के जो वैल्यू है उसके ऊपर से हम लोग आर की भी वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो मान लीजिए कि जो एस है वो हम लोग यहाँ पर रखेंगे तो वहाँ पर आर की भी वैल्यू फाइंड हो जाएगी, तो आर इज इक्वल टू वो होगा six point eighty six ohm, right. तो आर और एस हमें मिल गए। नेक्स्ट टॉपिक है Potentiometer. तो पहले तो Potentiometer कौन से काम में यूज़ होता है, तो Potentiometer से हम लोग दो छोटे-छोटे सेल्स की वैल्यूज़ को हम लोग कंपेयर कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर एक तो दो सेल्स को कंपेयर करने के लिए और दूसरा यहाँ पर जो सेल है उसका इंटरनल रेजिस्टेंस फाइंड करने के लिए Potentiometer का यूज़ होता है। अब Potentiometer के कंस्ट्रक्शन में बेसिकली क्या होगा कि हमने एक लॉन्ग वायर को यहाँ पर फिक्स किया हुआ है जिसकी लेंथ ए टू सी तक है, राइट। अब उसको हम लोग एक्सटर्नल बैटरी से कनेक्ट करेंगे, एक वेरिएबल रेजिस्टेंस से कनेक्ट करेंगे और एक की होगी।
अब हम लोग यहाँ पर बैटरीज को कंपेयर करने वाले हैं। तो यहाँ पर दो बैटरीज है E one and E two, right. यहाँ पर ये रिवर्सिबल की है और रिवर्सिबल की को आगे हम लोग एक गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट करेंगे कि जिसमें नल पॉइंट हम लोग फाइंड कर सके किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे, ओके। तो पहले जब E one E M F, E one battery connected होती है उस टाइम पे ई टू कनेक्ट नहीं होगा। ये चीज़ हम लोग इस की से करने वाले हैं। तो पहले सिर्फ ई वन कनेक्टेड है तब गैल्वेनोमीटर हमें यहाँ पर नल पॉइंट लाता है, यहाँ पर ज़ीरो डिफ्लेक्शन बताता है एन वन पे। तो उसकी लेंथ कितनी होगी ए टू एन वन तक, राइट। तो ए टू एन वन, अब मैं यहाँ पर किरचॉफ सेकेंड लॉ अप्लाई करूँगा। तो Kirchhoff second law to this loop, कौन सी लूप ली है हमने, A to N one G, right, three one A. तो इस क्लोज लूप में हमने ये किरचॉफ सेकेंड लॉ अप्लाई किया। तो उसकी फॉर्मूला हमें क्या मिलेगी, तो फॉर्मूला हमें मिलेगी minus V A, sorry first of all plus V A, it start from A point V A, फिर आएगा minus five L one, then plus E one, क्योंकि बैटरी का लास्ट टर्मिनल पॉजिटिव है तो positive is equal to V A. तो यहाँ पर V A V A gets cancelled. तो अब यहाँ पर जो फाइव है उसको मैं सब्जेक्ट बनाऊंगा, तो फाइव को सब्जेक्ट, तो five is equal to E one upon L one आ जाएगा। तो ये फर्स्ट इक्वेशन हो गई। अब मैं सेकेंड अप्लाई करूँगा, सेकेंड बैटरी को यहाँ पर कनेक्ट करूँगा, राइट। तब ई वन कनेक्टेड नहीं है तो सेकेंड कनेक्टेड है यहाँ पर। अब यहाँ पर जब सेकेंड बैटरी कनेक्ट कर रहे कर रहे हैं तब वहाँ पर नल पॉइंट हमें एन टू मिल रहा है, राइट, एन टू पे नल पॉइंट मिल रहा है। अब सर्किट को लिखे, राइट, तो यहाँ पर हमें मिलेगा उसका जो सेकंड लूप है उसकी अगर बात करें तो वो होगा ए, फिर एन टू, जी, थ्री, वन, वापस ए, राइट। तो अब मैं अप्लाई कर रहा हूँ स्टार्टिंग फ्रॉम वी ए, फिर आएगा minus five L two plus E two is equal to V A, V A V A again cancelled out. तो अब मैं फिर से फाइव को सब्जेक्ट बनाऊंगा तो फाइव इज इक्वल टू, अब फॉर्मूला होगी E two upon L two, right, ये फॉर्मूला होगी। अब देख लीजिए यहाँ पर जो फाइव है, पहले तो फाइव क्या है, तो फाइव जो है वो है यहाँ पर Voltage drop, right. Voltage drop कैसे फाइंड करेंगे, उसकी भी इक्वेशन है, वो है ई ऑफ एल, मतलब E M F is equal to voltage drop into length. जैसे हमने resistance per unit length find किया था, तो resistance per unit length into length करेंगे तो टोटल रेजिस्टेंस मिल जाएगा। तो वैसे ही वोल्टेज ड्रॉप इनटू लेंथ करेंगे तो टोटल ई एम एफ मिलेगा। तो सेम चीज़ यहाँ पर हमें मिल रही है। अब दोनों के लेफ्ट हैंड साइड सेम है तो राइट हैंड साइड को हम लोग कंपेयर कर सकते हैं। तो right hand side compare, so E one upon L one is equal to E two upon L two. अब ई एम एफ वाले टर्म्स एक साइड, तो वहाँ पर फॉर्मूला हो जाएगी E one upon E two is equal to L one upon L two. तो ये हमने ई एम एफ्स को कंपेयर किया उनके लेंथ के साथ, राइट। तो पहला ये Potentiometer इस काम में भी यूज़ होता है, दोनों ई एम एफ को जब कंपेयर करना हो तब। तो E M F ratio is equal to null point means length of that batteries ratio. Next हम लोग अब ये सर्किट ध्यान में लेंगे जहाँ पर एक बैटरी कनेक्टेड है उस और उसके पैरेलल की रेजिस्टेंस बॉक्स कनेक्टेड है, राइट। तो यहाँ पर N1 और N2 दोनों ही नल पॉइंट हमें फाइंड करने हैं। ओके, अब यहाँ पर जब K2 क्लोज्ड होगी तब रेजिस्टेंस बॉक्स में से I जितना करंट फ्लो होगा, राइट। K2 जब क्लोज होगी उसका मतलब क्या होगा, तब E1 वहाँ से आ, मतलब कि K2 और E दोनों ही कनेक्टेड होगा जब K2 क्लोज्ड होगा, क्योंकि वहाँ पर रेजिस्टेंस बॉक्स रखा है तो वहाँ पर बैटरी के पैरेलल रेजिस्टेंस बॉक्स कनेक्टेड होगा, तो तब हमें टर्मिनल वोल्टेज मिलेगा। और जब K2 ओपन होगा तब K2 और रेजिस्टेंस बॉक्स में से कोई करंट फ्लो नहीं होने वाला, सिर्फ इस बैटरी से ही करंट फ्लो होगा, राइट। तब हमें जो मिलेगा वो EMF होगा। तो दोनों बारी बारी की इसे फाइंड करेंगे। पहले मैं K2 को ओपन रखूँगा, मतलब कि रेजिस्टेंस बॉक्स में से कोई भी करंट फ्लो नहीं होने वाला, राइट। तो K2 ओपन कंडीशन, ओके, तो K2 ओपन कंडीशन में सिर्फ बैटरी जो E है उसमें से ही करंट फ्लो हो सकता है। तो तब हमें जो EMF मिलेगा वो उसकी फॉर्मूला होगी फाई, मतलब कि voltage drop, right, per unit length into that length, वो होगा L1, और वो कितना है तो N1 तक है। कहाँ तक, तो यहाँ से आगे बढ़ेंगे और फिर यहाँ तक, राइट। तो वहाँ पर किरचॉफ्स लॉ अप्लाई करके ये फॉर्मूला मैंने यहाँ पर डिराइव किया है, जैसे हमने पहले डिराइव किया था। और अब मैं क्या करता हूँ कि K2 को क्लोज करता हूँ। K2 क्लोज होगा तो दोनों में से ही करंट फ्लो होगा, तो यहाँ पर K2 क्लोज्ड है, अब जब के टू क्लोज्ड है तो फॉर्मूला क्या होगी, तो तब वहाँ पर वोल्टेज आ जाएगा, उसको बोलेंगे टर्मिनल वोल्टेज। तो terminal voltage is equal to voltage drop per unit length into that length L two, तो वो कंप्लीट वोल्टेज मिल जाएगा। अब यहाँ पर रेशियो लेंगे फिर से, तो ई अपॉन वी, तो right hand side phi L one upon phi L two, अब फाई फाई सेम है तो कैंसिल हो जाएंगे, राइट। तो इक्वेशन हमारी क्या मिलेगी, E upon V is equal to L one upon L two, right. अब यहाँ पर जो ई एम एफ है, ई एम एफ की इक्वेशन होगी E is equal to total, मतलब कि current into resistance plus internal resistance. But जो हमारा टर्मिनल वोल्टेज होगा उसकी formula V is equal to I into R, जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है वही इस फॉर्मूला में आएगा। अब मैं E अपॉन वी करता हूँ फिर से, राइट। तो E upon V is equal to I into R plus R upon I R, तो आई आई गेट्स कैंसल्ड, सो हमारे पास सिर्फ ये इक्वेशन बचा R plus R upon R, right. अब ये ई बाई वी और दूसरा ई बाई वी है यहाँ पर, दोनों के लेफ्ट हैंड साइड सेम है तो राइट हैंड साइड को कंपेयर कर लेते हैं। तो राइट हैंड साइड कंपेयर, तो वहाँ पर R plus R upon capital R is equal to L one upon L two, ये फॉर्मूला मिलेगी। अब इस पूरी फॉर्मूला में से मैं स्मॉल आर को सब्जेक्ट बनाना चाहता हूँ, तो वहाँ पर हम लोग सब्जेक्ट बनाते जाएंगे तो R plus R capital R right hand side जाएगा तो वो मल्टीप्लिकेशन में आ जाएगा, तो R into L one upon L two, और फिर हम लोग यहाँ पर स्मॉल आर को सब्जेक्ट बनाएंगे तो small R is equal to R L one upon L two minus capital R, right. अब राइट हैंड साइड जो टर्म है उसमें से कैपिटल आर हम लोग कॉमन ले सकते हैं, तो R is equal to capital R common bracket L one minus L two minus one, L one upon L two minus one. तो ये फॉर्मूला हो गई इंटरनल रेजिस्टेंस। किसका इंटरनल रेजिस्टेंस? हमारे पास जो सेल है उसका इंटरनल रेजिस्टेंस फाइंड करने की फॉर्मूला। तो Potentiometer से हम लोग कोई भी सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस फाइंड आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में a resistance of R ohm draws current from a potentiometer. The potentiometer has a total resistance R ohm as in figure. A voltage V is supplied to the potentiometer. Derive an expression for the voltage across R when the sliding contact is in the middle of the potentiometer. तो पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं कि Potentiometer में से जो आर ओम है वो लगभग कुछ करंट है ना, करंट उसमें से फ्लो हो रहा है। Potentiometer में जो आर ओम रेजिस्टेंस है उसमें से कुछ करंट फ्लो हो रहा है। अब Potentiometer का जो टोटल रेजिस्टेंस है वो है आर ओम। नाउ Potentiometer को वी जितने वोल्टेज पे हमने यहाँ पर रखा है, मतलब वी सप्लाई दे दी है यहाँ पर ये वाला। अब हमें फाइंड करना है कि जब की और Potentiometer के मिडल में हमने जो रेजिस्टेंस कनेक्ट किया है आर से, राइट, जो कि पैरेलल है, तो उसका हमने यहाँ पर इक्वेशन डिराइव करना है, राइट। तो पहले हम लोग ध्यान में लेते हैं कि यहाँ पर जो की कनेक्ट की गई है आर ओ के साथ वो तो सिर्फ हाफ ही पोर्शन है, तो यहाँ पर हमारा हाफ पोर्शन ही आर के साथ पैरेलल में कनेक्टेड है, बाकी का हाफ सीरीज़ में कनेक्टेड है। तो पहले हाफ पोर्शन को ही ध्यान में लेकर इक्विवेलेंट फाइंड करेंगे। तो यहाँ पर इक्वेशन में अप्लाई करूँगा one upon R one is equal to one upon R and then plus one upon half of that, right. अब जो ये जो हाफ है वो ऊपर निकल जाएगा, राइट। तो आर वन की हमारी जो फॉर्मूला होगी वो होगी R one is equal to R O into R upon R O plus two R. तो ये आर वन इक्विवेलेंट होगा। अब यहाँ पर जो आर वन इक्विवेलेंट है वो हाफ आर ओ के साथ सीरीज़ में कनेक्टेड है, राइट। तो सीरीज़ कनेक्शन में वहाँ पर हमारा जो न्यू रेजिस्टेंस है ए और सी के बीच का न्यू इक्विवेलेंट, तो वो होगा R is equal to R one plus R O by two, right. तो वो हमारा इक्विवेलेंट होगा। अब यहाँ पर जो Potentiometer है उसमें से जो करंट फ्लो हो रहा है उसकी मैं फॉर्मूला लिखूँगा। तो Potentiometer में से फ्लो होने वाला current I is equal to V upon resistance R, right. तो is equal to V upon R one plus R O by two. अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो सिंप्लीफिकेशन में टू ऊपर चला जाएगा एल सी की वजह से, two V upon R one two into R one, L C लिया हमने, प्लस आर ओ। तो ये जो फ्लो हो रहा है वो है करंट Potentiometer में से फ्लो होने वाला करंट। अब Potentiometer से मिलने वाला वोल्टेज, इसको हम लोग टर्मिनल वोल्टेज भी बोल सकते हैं, राइट। तो Potentiometer से मिलने वाला वोल्टेज उसकी फॉर्मूला तो वो होगी V is equal to V one is equal to I into R one. R one ये रहा हमारे पास। अब वैल्यूज अंदर रखेंगे तो V one is equal to I into R one, तो आर वन कितना है तो into R O right, into R upon R O plus two R, right. ये फॉर्मूला होगी आर वन की। अब यहाँ पर साथ में करंट की फॉर्मूला भी रखेंगे तो टोटल फॉर्मूला यहाँ पर हो जाएगी V one is equal to I one, I one कितना है, सॉरी आई कितना है तो ये रहा, तो वो है two V upon two into R one. R one अब क्या है तो R O into R upon R O plus two R, तो ये पूरा आर वन हो गया प्लस आर ओ, राइट। तो ये आई हो गया। अब इंटू यहाँ पर into R O into R तो है ही, upon R O plus two R. अब ये पूरी इक्वेशन को हम सिंप्लीफाई करेंगे तो वी वन निकल कर आएगा, V one is equal to वो होगा two V R upon R O plus four R, right. तो ये Potentiometer से मिलने वाला वोल्टेज होगा। फिर नेक्स्ट यहाँ पर हमें डायमेंशन दिए गए हैं, तो पहला है इलेक्ट्रिक करंट। इलेक्ट्रिक करंट का सिंबल हम लोग जानते हैं आई, राइट। अब उसका जो यूनिट है वो है एम्पियर, तो उसकी वजह से डायमेंशन ए, यूनिट एम्पियर और एसआई बेस यूनिट है, राइट। फिर हमारा आता है चार्ज, तो चार्ज का पहले सिंबल कैपिटल क्यू या फिर स्मॉल क्यू। यहाँ पर चार्ज की जो फॉर्मूला है वो है आई इंटू टी, मतलब कि करंट इंटू टाइम, तो टाइम इंटू करंट डायमेंशंस हो जाएंगे, उसका यूनिट है कूलम, राइट। फिर आता है वो है वोल्टेज, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस, उसका सिंबल है कैपिटल वी, तो यहाँ पर उसकी डायमेंशंस होंगी M one L two T minus three A minus one. Generally हमें इलेक्ट्रिसिटी में कोई भी एक डायमेंशन, जैसे कि ये वोल्टेज है, वोल्टेज का अगर डायमेंशन आप फाइंड कर लोगे तो आपको रेजिस्टेंस का मिल जाएगा, कैपेसिटेंस का मिल जाएगा, आगे जितनी भी लगभग जितने भी क्वांटिटीज़ है इलेक्ट्रो electronics में वो सारी क्वांटिटीज़ के डायमेंशन आप फाइंड कर सकते हो। तो एक वोल्टेज का आपको फाइंड कर देना है, क्योंकि वोल्टेज थोड़ा सा हर इक्वेशन में कॉमन होता है, तो उसका डायमेंशन है M one L two T minus three A minus one.
उसकी formula work upon charge, right. तो इजीली फाइंड कर सकते हैं। अगर वोल्टेज की आप नहीं याद रख सकते तो वर्क अपॉन चार्ज याद रख लीजिए, तो उससे आप फाइंड कर पाओगे। वर्क की फॉर्मूला मतलब कि एनर्जी के equivalent M one L two T minus two और चार्ज मतलब ए वन टी वन, और फिर कैलकुलेशन से हमें वोल्टेज की डायमेंशंस मिल जाएगी। फिर आता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स मतलब ई एम एफ। तो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स और कुछ नहीं, एक तरीके का वोल्टेज ही है। तो पहले तो उसका सिंबल है ई और dimension is equal to voltage और पोटेंशियल डिफरेंस, यूनिट होगा वोल्ट, और अगेन फॉर्मूला हम लोग लिख सकते हैं वर्क अपॉन चार्ज। फिर आता है रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस तो हम लोग जानते हैं कि करंट को जो रेजिस्ट करता है, राइट। तो रेजिस्टेंस का सिंबल है कैपिटल आर। फिर से यहाँ पर ये फॉर्मूला अगर वोल्टेज की है हमारे पास, या फिर अगर वोल्टेज की आपने याद रख ली है तो ओम्स लॉ की फॉर्मूला में से आप आर को सब्जेक्ट बना दोगे तो वहाँ पर डायमेंशंस मिल जाएंगे, और यूनिट है ओम, तो रेजिस्टेंस का डायमेंशन मिल सकता है, राइट। उसके बाद इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, सिंबल है सिग्मा, राइट। उसकी फॉर्मूला है sigma is equal to one upon rho, मतलब कि रेजिस्टिविटी का रेसिप्रोकल। तो उसका रेसिप्रोकल डायमेंशन जब आप फाइंड करोगे तो ये डायमेंशन मिलेगा जो कि कंडक्टिविटी का होगा, और उसका यूनिट होगा एस, राइट। तो यहाँ पर सिग्मा की फॉर्मूला हो गई। उसके बाद है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इलेक्ट्रिक फील्ड उसका सिंबल है कैपिटल ई, वेक्टर क्वांटिटी है। अगेन उसका जो यहाँ पर डायमेंशन होने वाला है इक्वेशन से फोर्स अपॉन चार्ज है, तो simple force dimension upon charge dimension, unit होगा volt metre inverse. Then after drift speed, drift speed हम लोग पढ़ चुके हो, राइट, इलेक्ट्रॉन की होती है। तो ड्रिफ्ट स्पीड का सिंबल है वी डी, स्पीड है तो dimension L one T minus one, unit होगा metre second inverse, and drift speed की फॉर्मूला पूरी है E into E tau upon M. फिर आता है रिलैक्सेशन टाइम, तो वो है टाउ, टाउ उसका डायमेंशन है टी, यूनिट है second, right. Then after current density, तो करंट डेंसिटी मतलब कि करंट अपॉन एरिया, राइट। तो करंट डेंसिटी एक आप देख सकते हो वेक्टर क्वांटिटी है, एंड करंट अपॉन एरिया तो A into L minus two, unit होगा ampere into metre two inverse, right, current upon area. फिर है mobility, mobility symbol mu, mobility की जो फॉर्मूला है वो है V D, drift velocity upon electric field. तो सिंपल वेलोसिटी की जो डायमेंशन है वो अपॉन इलेक्ट्रिक फील्ड जो हमने यहाँ पर पढ़ा वो रेशियो मिलेगा M one L three T minus four A minus one और यूनिट होगा metre square volt inverse second inverse. तो इस मेथड से मतलब कि सारी इक्वेशन अगर आपको याद होगी तो आप इजीली उस फिजिकल क्वांटिटी का डायमेंशन फाइंड आउट कर पाओगे।